सबसे जरूरी समस्थान है जो बच्चों के रहने का ठीक है वो भाईया ना अड्रेस किया भाईया को बहुत बहुत धुराग नेते हैं अच्छो और सांती पुरुआट इसी तरीके से आपको अपने गंत अभी अफ्थान पग जाएं हाई कोट का कोई भी ओडर सीलिंग का नहीं है हाई कोट जब से बेस्मेंट में बच्चे दूखे उनका जो नुक्सान हुआ उसके बार से हाई कोट इन सारे संस्तान जो बेस्मेंट में चल रहे हैं उनकी सुरक्षा नर्म्स को जानने के लिए उन्होंने आदेशित किया है बेस्मेंट सील हो रहे हैं, बेस्मेंट के कारण जो बच्चों की जान गई वास्तों में बहुत ही दुखद है, हम तो प्रार्थना करेंगे कि बेस्मेंट का भी अब सेफ्टी नौर्म्स निकाला जा, क्योंकि ऐसा नहीं कि बेस्मेंट नहीं चलता है कहीं, यहां भी मेट्र Macro basement में चलती हैं तो क्या Metro बंद कर दें हम अभी जापान होके आये Washawn शारचाल फुरोर देखे Metro चल रहे नदी के नीचे फुल अंदर सुरंग में है हैं तो दोशannieと cents को देने की जगह basement की सेफ्टी नौर्म से देना चाहिए लेकिन फिर भी कि बेस्मेंट के अलावे जो कोचिंग चल रहे हैं उनमें एक नियम है किस कोचिंग सेंटर में कितने लोग पढ़ सकते हैं आप संख्या निर्धारित करो आप जहां कुछ नियमों का उलंगन हो रहा है उसको देखो कोट ने यही जानकारी मांगी है लेकिन उसकी जगह कुछ अधिकारियों ने हमने भी महसूस किया कि उन्होंने अपनी दादागिरी दिखाते हुए इलीगल स्टीलिंग करी है हम आज सभी छात्रों की और यहां के शिक्षा से जुड़े लोगों की बात सुनी है हमें सिक्षा जगत जो कोचिंग जगत है इनकी भी बातों को समझना है मुखरजी नगर को एजुकेशन हब बनाए रखना है और उसके साथ जो हमें चात्रों की भी समस्याय आई है किसी का रें्ट के विसए में, किसी को रहने खाने के विसए में तो यह सारी चीजो में हम जो best रास्टा हो सकता है उसको निकाल करके इंको राहत देने को तत पर हैं अभी जब तक fire noc के norms जो पूरा कर रहे हैं या पूरा करने का प्रयास करें तब तक किसी को कोचिंग नहीं करने देना चाहिए मैं एक दो दिन में ये डिसीजन आप सब को सुना दूगा और मौश प्रबली हम ये करी लेंगे हमारे नेता प्रतिपक्ष बैठे हैं उनको जरा बुलाईएगा और जो कोचिंग सेंटर बेस्मिंट के अलावे सील हुए है हम उनको खुलवाने के लिए पुरा प्रयास करेंगे और हमें विस्वास है कि हम सफल होंगे हमारे MCD के नेता प्रतिपक्ष राजा इकबाल जी है हम लोग के तहत ही आगे बढ़ रहे हैं और हमें पुरा विस्वास है कि कानून के तहट मुखरजी नगर कल भी चलता था आज भी चलेगा और कल भी चलेगा हमने उन बच्चों को अपने पास बुला लिया है और हर चीज का समाधान बाची से संभव है जब हम कोचिंग सेंटर्स के लिए और छात्रों की इन दोनों बातों को साथ रखेंगे तभी समस्या का सही निदान होगा देखो हमें भी पता है कि रूम रेंट को लेकर रहने की सिती को लेकर मीडिया ने भी कई रिपोर्ट दिखाई है जो चिंता जनक है जिसको हमें मुखरजी नगर ही नहीं पूरे दिल्ली में लागू कराना है ताकि बच्चे पढ़े भी सुरक्षिद भी रहें और कम से कम खर्चे में मैं वो बिल्कुल कभी कभी हमारे नाम का गलत उप्योग करते हैं हमारा उनसे कोई सम्मन नहीं है और स्विक्षादान की जो भी समस्याएं है हुआ करके हमको बताएं मैं नहीं समस्ता हूँ कि सिक्षाद चले और कानूनन चले फिर भी किसी को समस्या होनी चाहिए थे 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 यजय को तर्फ उनसे को समस्याएं